नमस्कार दोस्तों, मैं अरुण कुमार। उम्मीद करता हूँ आप सभी लोग बेहतर होंगे, कुछ कुशल मंगल होंगे, राइट। तो दोस्तों, इस लॉकडाउन के टाइम पे सबसे ज़्यादा जो मैं मिस कर रहा हूँ, जिसके बारे में बात करना चाहूँगा, वो है शादियाँ। क्योंकि शादियों में यार दोस्त मिलते हैं, मजाक मस्ती होता है, राइट, तरह तरह की नौटंकियाँ होती हैं, हरकतें होती हैं। अभी इस लॉकडाउन से पहले एक शादी में गया हुआ था, और शादी को लेकर के जो दूल्हे के दोस्त होते हैं उनकी बहुत अलग फैंटेसीज होती हैं, राइट। जैसे जैसे मैं किसी दोस्त की शादी में जा रहा हूँ तो मेरी बड़ी अलग फैंटेसी होती है कि हाँ, मतलब ऐसा हमारी गाड़ी निकल रही है, ऐसे बीच में से वो भाड़े की, और दोनों साइडों से ढोल ताशे बज रहे हैं, राइट, सारे बैंड वाले खड़े हैं, तुड़तुड़ी बज रही है, और छन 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 P P P P P P P P, मतलब अलग माहौल होना चाहिए। ऐसे दरवाजे पे पहुंचे तो ऐसे ससुर जी आ रहे हैं दूल्हे के, आकर के भाई साहब आपका स्वागत तो हम पान पराग से ही करेंगे, और ऐसे गले में माला वाला, अलग माहौल चाहिए होता है। लेकिन ऐसा कभी होता नहीं है, वो खाली इमेजिनरी है। अब जैसे ही शादी में पहुंचते हैं, हम लोग शादी में पहुंचे पहुंचते हम लोगों ने क्या किया, सबसे पहली चीज़ जो हमें दिखती है वो है डीजे, राइट। तो क्योंकि डीजे पे पहुंचना है, डीजे पे पहुंचते ही सबसे तिचिक तिचिक पहले स्टार्ट होता है इंग्लिश में, अचानक आ जाते हैं हम देसी पे, पानी में लहर काइंड ऑफ। अब उसी बीच में क्या होता है कि एक दोस्त को जोश आ जाता है, जिसके पास में डोले शोले थोड़े पैक्स वैक्स बनाए हुए हैं उसने, वो उतार देता है अपनी कमीज़। अब जैसे ही वो कमीज़ उतारेगा क्या होगा, अब आसपास वालों को जोश आएगा, वो भी कमीज़ उतारते हैं। वैसे कमीज़ उतरते उतरते क्या होता है कि फिर कमीज़ें फटने लग जाती हैं, नहीं तो ऐसी कमीज़ें फटने का माहौल चल रहा था, सब बिना कमीज़ के घूम रहे थे, और अचानक गाना बज गया, चोली के पीछे क्या है, चोली के पीछे। और जैसे ही ये गाना बजा, एक चीज़ पे ध्यान देना, सबके स्टेप्स एक जैसे हो जाते हैं, चोली के पीछे क्या है, चोली के पीछे। मैं भाई पीछे हो यार, मेरी चोली तो पहले ही फाड़ दी है, अब इसके पीछे या तो चार बाल है मेरी छाती पे, और ये छोटी सी चर्बी पेट की जो ऐसे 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 लहरें ले रही है। अब नाच गाना चल रहा है सबके बिना कपड़ों के। अब एक दोस्त आता है मेरा, काफ़ी मोटा था, मतलब मोटा मतलब थोड़ा ढीला था, आप समझ रहे हैं ना। वो जैसे ही आता है, एक दोस्त ने क्या किया, मासूमियत में आकर के उसकी चोली फाड़, शर्ट फाड़ दी। अब जैसे ही उसकी शर्ट फटी है भाई साहब, जिस दोस्त ने फाड़ी उसको गाँव वालों ने पकड़ लिया और बहुत सूता। कह रहे साले तेरी हिम्मत कैसी हुई एक औरत के कपड़े फाड़ने की। मेरे दोस्त को देख करके बहुत सारी लड़कियां शर्मा गई, कह रही इतने बड़े स्तन, आप मानोगे नहीं, उसका पेट देख करके औरतें भागती हुई आई हैं चार। एक बोल रही है साड़ी का घेरा बनाओ, दूसरी बोल रही है भगोने में पानी लाओ, तीसरी बोल रही है कि भाई साहब आप तौलिया लेकर के आओ। यहाँ तो माहौल ख़राब हो गया। मैं किसी तरीके से अपना जो पिटता हुआ दोस्त था उसको निकाला, क्योंकि दूसरे की तो डिलीवरी चल रही थी। निकाल करके हम लोग कैसे करके खाने तक पहुंचे हैं। अब जैसे ही खाने पे पहुंचे, पहुंचते क्या हुआ कि एक इंसान मिला जिसने बहुत पी हुई थी, मतलब बेअंत पी हुई थी, उसे होश नहीं था वो क्या कर रहा है। मैं जैसे मैं हम्म अलग है, आइटम है, क्योंकि वहां पे थोड़ा सा पानी गिरा हुआ था, जैसे लोग पानी पीते हैं और वहीं पे गिरा देते हैं, तो थोड़ा सा पानी गिरा हुआ था। और वो पानी देख करके वो बंदा कैसे रिएक्ट कर रहा है कि उफ्फो। <laughs> मैं पहुंचा, मैं क्या हुआ भाई साहब, क्या भाई साहब यहाँ जो ये जो आ, बीच में नाला है ना, ये बड़ा सा, ये पार नहीं हो रहा मेरे से। <laughs> मैंने भाई नाला मैं पार करवाऊंगा, आपको कोई टेंशन वाली बात नहीं है। मैंने दो दोनों मैं यहाँ पे भाग करके दोस्त को बुलाया मैंने, आप मानोगे नहीं, मैंने दोनों साइडों से उसका हाथ पकड़े, एक तरफ से मैंने पकड़ा, एक तरफ से दोस्त, ऐसे पकड़ करके उसे उछाल करके हमने पानी के पार किया है। और वो जो निकला मैं करा भाई साहब आपने तो मौज कर दी। मैं <laughs> बेटे ये मौज तो हो ही रही है। अब थोड़ा सा आगे बढ़े जाकर के वो इंसान हमें खाने के उस पर मिल गया, जो लगे होते हैं ना सारे भगोने एक साथ में, भाई पता नहीं उसे क्या बोलते हैं, हमारे यहाँ तो बफे बुफ ऐसे कुछ नाम है। <laughs> वहाँ पे चावलों के सामने खड़ा हुआ, बड़े खूबसूरत सफ़ेद रंग के चावल बने हुए थे। अब जैसे मैं पहुंचा जा करके मैंने देखा वो बंदा वहाँ कलछी लेकर के, <laughs> मैं भाई क्या हुआ, पहले खड़ा होकर हंसा मैं, भाई इतनी क्यों पी लेते हो यार जब सहन नहीं होती। ऐसे पी रही है मैंने, मैं बस मैं थोड़ी सी रसमलाई ले रहा था मैं, मैं ओके मैं रसमलाई ले ली। अब वो कर क्या रहा है, वो चावल ले रहा है और उसे भगोने में डाल रहा है। भाई साहब पीस नहीं आ रहे, सारा रस रस आ रहा है इसमें। मैं काम करता हूँ रसमलाई बाद में खाएंगे यार, आराम से खाने के बाद में। मैं चलो चल करके खाना लेते हैं। वो थोड़ा सा सरका, और जो सबसे पहली चीज़ शादी में लोगों को समझ में आती है वो पनीर। अब वो पनीर के भगोने के सामने खड़ा हुआ है और भाई साहब ये छोले जो है ये ग्रेवी वाले या फिर मतलब सूखे? मैं ग्रेवी वाले। <laughs> और क्या बोल सकता है इंसान, मैं भाई ग्रेवी वाले। अब वो उसने पनीर लिया और पनीर के टुकड़े टुकड़े नीचे चले गए हैं, सिर्फ उसके अंदर ग्रेवी बची हुई है क्योंकि उसने ऐसे करके डाला। अरे मैं भाई साहब मैं पनीर हो गया आपके पास में? कह रहा नहीं पनीर नहीं खाता मैं। मैं अच्छा ठीक है, मैं चलिए फिर चल करके कुछ और ले लेते हैं। आगे बढ़े, मैं चलिए रोटी दे देता हूँ आपको, आप और क्या लेंगे, रोटी खाते हैं चल करके। नहीं भाई साहब मिक्स मिक्स वेज तो ली दी, मिक्स वेज तो ली दी हमने, मिक्स वेज होनी चाहिए वहाँ पे, मिक्स वेज ले करके मौज कर देंगे। मैं चलो ठीक है, मैं मिक्स वेज दी उनको, मिक्स वेज दे करके मैं रोटी जब ढूंढने गया तो रोटी मतलब ऐसी हो जाती है चमड़े जैसी, मैं जा करके यहाँ चमड़े की बेल्ट खा लो उससे नरम होती है। तो ठंडी हो चुकी थी, काफ़ी देर हो चुकी थी। फिर वो रोटी उठाई मैंने दी, मैं भाई साहब चलो रोटी खाएंगे बैठ करके। अब गाँव देहात के इलाकों में आप जाओगे तो वहाँ पे क्या होता है कि खाने की बड़ी इज्जत होती है। तो वो इंसान पहुँचा, उसने जा करके इज्जत से थाली रखी, थाली के बराबर में जूते उतार करके रखे, जूते के बराबर में रखा पानी। अब वो रख करके उसने सारी चीज़ें, अब रोटी उसने पकड़ी हाथ में। मुझे ऐसा लगा इस इंसान ने भीमसेन की छाती फाड़ दी भाई साहब, इतनी ताकत लगा दी उसने। वो रोटी का टुकड़ा उस इंसान ने लिया और जमीन पे लगा रहा है, प्लेट में नहीं लग रही है, जमीन पे जिस पर मिट्टी पड़ी हुई है।
भाई साहब बहुत पैसा खर्च किया है लड़की वालों ने खाने पे, एकदम नरम रोटी बनाई हल्की सी। मैं पैसा तो बहुत खर्च हुआ खाने पे, मैं स्वाद खाना बना हुआ, बहुत हल्की रोटी, हमें तो पता ही नहीं चली रोटी की। अब उसने वो टुकड़ा <laughs> वापस लिया और दोबारा वहीं ज़मीन पे ही, फिर दोबारा। मैं यार ऐसे ये भूखा रह जाएगा बंदा। मैं हाथ पकड़ा, भाई साहब ये हलवाई बड़े हरामखोर है। मैं क्या हुआ? इन्हें पता नहीं चली भाई साहब सब्जी में मिट्टी गिर गई है। मैं भाई साहब सब्जी में मिट्टी नहीं, आप मिट्टी खा रहे थे। अरे यार आपने बताई बिना यहीं खड़े हो आप। <laughs> भाई कोई बात नहीं, पानी वानी पी लो। अब पानी और जूता एक साथ रखा हुआ है, तो उस इंसान ने पानी नहीं उठाया, उस इंसान ने उठाया जूता, जूता उठा करके मैं भाई अब इससे अगर कुछ बोला ना ये लड़ाई कर देगा, तो मैंने रिस्क नहीं लिया जूता छीनने का। मैंने क्या किया, मैंने पानी का ग्लास उठाया और जूते में ही पानी डालना शुरू कर दिया, और वो बड़ा गर्म पानी है, थोड़ी बहक सी भी हो गई है इसमें, पुराना हो गया भैया पानी बदलवा दो। अब पानी नहीं दोस्त, ये आदत बदलनी पड़ेगी, शराब कम पिया करो, और आप सब भी। <laughs> तो thank you guys, thank you. Arun signing off from here. Take care, have a good one for yourself.